Hi all my Starseed triple nine family, welcome back to my YouTube channel. So guys, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे एंड पॉजिटिव होंगे, साथ ही साथ पॉजिटिव अफर्मेशंस भी आप देते रहोगे। तो कहीं ना कहीं जैसे कि आपने थंबनेल में देखा है गाइस, ओके, ये जो रीडिंग का टॉपिक है ना, ये कहीं ना कहीं मुझे खुद tarot कार्ड्स ने ही बताया है, ठीक है। जी हाँ, आज की रीडिंग का टॉपिक है कि समय अब आ चुका है कि आपकी फलश्रुति या फिर फल प्राप्ति के लिए, ठीक है। सो बहुत ही जल्दी आपको आपकी फलश्रुति या फल प्राप्ति यूनिवर्स की तरफ से, divine की तरफ से आपको प्राप्त होगी या मिलने वाली है, ठीक है। क्योंकि मुझे tarot कार्ड्स ने ये कार्ड दिलाया है या फिर ये कार्ड से मुझे मैसेज मिला है यूनिवर्स की तरफ से, tarot कार्ड्स की तरफ से, इस टॉपिक पर मुझे रीडिंग करना है, ठीक है। क्योंकि अब तक आपने काफ़ी कुछ दिया है, ओके, वो स्पिरिचुअलिज्म में हो सकता है, पर्सनल लाइफ में हो सकता है, प्रोफेशनल लाइफ में हो सकता है, एंड आप इसके रिटर्न का वेट कर रहे हो कि कब मुझे रिवॉर्ड मिलेगा, कब मुझे रिटर्न मिलेगा, कब मैंने जितना दिया है, जितना मैंने दिया है उसका फल, उसकी फल प्राप्ति या फिर फल स्वरूप मुझे कब मिलेगा, ठीक है। सो ये आपके सवाल रहेंगे गाइस, ओके। कहीं ना कहीं हो सकता है कि आप अपनी ज़िंदगी में तमाम चीज़ें करके बैठे हो, लेकिन उसके रिजल्ट्स अब तक, अब तक आपको नहीं मिल रहे हैं। लेकिन, लेकिन यूनिवर्स बता रहे हैं कि यस, अभी समय आ गया है, ठीक है, समय आ गया है कि आपने जितना शेयर करा है, जितना दिया है, जितना बांटा है, इन रिटर्न आपको वो मिलकर रहे। यही कुछ कर्मा होता है गाइस, ओके। हम जितना देते हैं, जो देते हैं, वो रिटर्न हमें आता ही आता है। तो यहाँ पर आपने प्यार दिया है, वेट करा है, वेटिंग पीरियड आपका रह सकता है, तो उसका फल स्वरूप आपको मिलकर ही रहेगा, ठीक है। जहाँ पर आपके कष्ट है, जहाँ पर आपका मेहनत है, जहाँ पर आपने सारी चीज़ें दी है, तो उसके फल स्वरूप आपको मिलेगा। अगर नहीं दी है तो आपको करना भी है, क्योंकि ये कार्ड यह, ये भी बताता है कि आपको देना है, ओके। अच्छे भाव से दीजिए, अच्छे मन से दीजिए, फिर ये चीज़ें आपके पास घूमकर आनी ही आनी है, वो कहीं पर जाएगा नहीं गाइस, वो कहीं ही जाएगा नहीं, ठीक है। तो अभी आपका समय आ गया है आपके फल की फलश्रुति के लिए, आपके, आ, आपके फल प्राप्ति के लिए यूनिवर्स आपको आपका फल देकर ही रहेंगे, प्राप्त कराकर ही रहेंगे। टाइमिंग रहेगा आपके हिसाब से, आपके एनर्जी के हिसाब से, लेकिन यहाँ पर सिक्स मंथ्स, ज़्यादा से ज़्यादा सिक्स मंथ्स है, सिक्स हफ्ते है, सिक्स वीक्स है या सिक्स डेज भी हो सकते हैं, लेकिन ये फलश्रुति है गाइस, ओके। ये आपकी फलश्रुति है, आपके मेहनत का फल है। तो मुझे यहाँ पर मिनिमम सिक्स मंथ्स का time दिख रहा है फॉर ऑल my viewers जो भी ये रीडिंग के लिए आए हैं, ओके। तो इस टॉपिक के लिए, इस रीडिंग के लिए मैंने यहाँ पर आपके सिंपली नाम के इनिशियल्स रखे हैं, ठीक है। आपके नाम का पहला अक्षर रखा हुआ है। सो पाइल नंबर वन में ये पहला अक्षर है A C E H I K M O Q S U W Y, तो ये Pile 1 है।
पाइल नंबर टू में है B D F G J L N Z है, P R T V and X, ठीक है, ये पाइल नंबर टू है गाइस। तो चलिए देखते हैं, डायरेक्टली हम रीडिंग की तरफ ही जाते हैं, रीडिंग में ही देखते हैं कि क्या फलश्रुति रहेगी एंड कैसे आपको ये प्राप्त होने वाली है, कैसे यूनिवर्स आपको प्राप्त कराएँगे, किस वे से, किस वे से गाइस, ठीक है। सो बढ़ते हैं पाइल नंबर वन की तरफ, जो कि एज यूजुअल मेरे लेफ्ट हैंड साइड पर है। सो हाई Pile 1 people, तो अगर आपके नाम के इनिशियल्स, नाम के पहला अक्षर, नाम का पहला अक्षर A C E H I K M O Q S W या एस यू डब्ल्यू वाई है, तो ये पाइल नंबर वन है and welcome on your reading guys. तो कहीं ना कहीं आज का जो टॉपिक है ये खुद मुझे tarot कार्ड्स ने बताया है गाइस कि मुझे इस टॉपिक पे रीडिंग करना है, ठीक है। सो मैंने इंट्रोडक्शन में सारी चीज़ें बताई है, आप इंट्रोडक्शन जाके सुनिए कि मैंने क्यों ये टॉपिक चूज़ किया है, क्या वजह है। तो यहाँ पर हम डीप में देखते हैं गाइस कि आपके ज़िंदगी में क्या मसले हैं या फिर आपने कहाँ पर कोशिश डाली है कि उसके, उसका जो फल है या फिर उसकी जो फलश्रुति है वो आपको प्राप्त होकर रहेगी। पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है गाइस। यहाँ पर अगर मैं आपकी एनर्जी रीड करूँ ना, ओके, मैं एनर्जी रीडर हूँ गाइस, तो कहीं ना कहीं मैं टॉपिक के हिसाब से या फिर पाइल के हिसाब से रीडिंग करती हूँ, साइकिक रीडिंग करती हूँ, ठीक है। सो पाइल नंबर वन, आपकी एनर्जी अगर मैं रीड करूँ तो मुझे आप लोग ना काफ़ी एज वाइज बड़े दिख रहे हो गाइज, ओके। पता नहीं क्यों बट मुझे, अ, thirty plus, thirty five plus, forty plus, forty five plus, fifty plus भी कुछ व्यूवर्स हो सकते हैं कि आप लोग अपने लाइफ में सिर्फ दिए ही जा रहे हो, दिए ही जा रहे हो, लेकिन उसके जो रिटर्न्स है अब तक आपको नहीं मिले हैं, ओके। उम्र गुजर रही है या गुजर चुकी है, वेट कर कर के आप लोग थक चुके हो। एक जगह पर आप लोग हो सकता है कि आप बैठे हुए हो कि यार कब मेरा समय आएगा। सी, आपने सब कुछ करा है गाइज, मैं ऐसे नहीं कह रही हूँ कि सब कुछ करा है, लेकिन अभी की एनर्जी हो सकती है कि यार बस हो गया, अभी मैं इंतज़ार नहीं कर सकती या नहीं कर सकता, ओके, इनफ इज़ इनफ, मैं थक चुकी हूँ, मुझे कोई प्रपोजल नहीं आ रहा है, शादी नहीं हो रही है, जॉब नहीं लग रहा है, अबंडेंस नहीं आ रही है, खुशियाँ नहीं आ रही है, योग नहीं आ रहा है, ओके। आपके सवाल यहाँ पर बहुत सारे हो सकते हैं पाइल नंबर वन पीपल, लेकिन अभी की जो एनर्जी है आप फिर भी, फिर भी यूनिवर्स से उम्मीद कर रहे हो, या फिर थोड़ी सी जो आशा बची है ना पाइल नंबर वन पीपल, उम्मीद बची है ना, वो अभी भी बरकरार है आपके जहन में, आपके दिल में, या फिर मैं कहूँ तो यूनिवर्स के चरणों में, ठीक है, गॉड के चरणों में, जिस भी शक्ति को आप लोग मानते हो, ठीक है। पाइल वन, आप लोग ऐसे लोग हो कि आप लोगों ने सबको दिया ही दिया है एंड आपकी जब बारी आती है तो डेफिनेटली गाइस आपका दामन किसी ने थामा नहीं अब तक, ओके, थामा नहीं है। जब आपका समय आया है तो लोगों ने आपको, अ, छोड़ दिया कहूँ, या फिर मैं कहूँ तो टपली मारकर आपसे भाग गए। ओके, मतलब आपको चीट भी करा है, आप, आपको धोखे में भी रखा है, आपका सिर्फ इस्तेमाल ही करा है, उसके अलावा कुछ नहीं गाइस। ये आपके अपने भी हैं या पराए भी हैं। ओके, अपने ज़्यादा मुझे दिख रहे हैं, फैमिली मेम्बर्स मुझे ज़्यादा दिख रहे हैं। नो डाउट आप लोग यहाँ पर फैमिली में बड़े हो सकते हो या फिर नॉलेज वाइज आप लोग बड़े हो सकते हो, या फिर मैं कहूँ तो लोगों ने आपका नॉलेज लेने की चाही, खींचने की चाही, लेकिन आपकी जब बारी आई तब लोगों ने आपका दामन छोड़ दिया, मझधार में छोड़कर भाग गए। अभी भी ये सिचुएशन आपकी ज़िंदगी में हो रही है गाइज। नो डाउट आपकी उम्र यहाँ पर ज़्यादा रहेगी, आप लोग एज्ड रहोगे, नहीं भी रहोगे फिर भी आपकी ज़िंदगी में ये सिचुएशंस है। आप लोग काफ़ी दयावान लोग हो, बहुत ही प्यारे लोग हो, बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट हार्टेड लोग हो, काइंड हार्टेड लोग हो, मदरली नेचर आप में है गाइस, पाइल नंबर वन पीपल। चाहे अगर आप मेरे मेल व्यूअर भी है, मेल भाई भी है, फिर भी आप लोगों में मदरली वाइब्स ज़्यादा है। मतलब किसी भी चीज़ को लेकर आप इमोशनली हर्ट बहुत हो जाते हो एंड ये इमोशनल जो हर्ट है ना, वही आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिव चीज़ें करने को मजबूर करता है गाइस। ओके, नो डाउट अगर किसी ने आपका बुरा भी करा है, लेकिन आप लोग उसके बारे में कभी बुरा नहीं सोचते हो पाइल वन। ओके, ये एनर्जी मुझे पाइल नंबर वन के व्यूवर्स की मिल रही है। जाहिर सी बात है general reading है तो ज़रूरी नहीं हर एक चीज़ रेजोनेट करे पाइल नंबर वन पीपल, लेकिन फिर भी हम tarot कार्ड से देखते हैं गाइस, ठीक है, tarot कार्ड से देखते हैं कि कहाँ पर अभी आप लोग स्ट्रगल फेस कर रहे हो, मुश्किलात फेस कर रहे हो एंड फिर आपकी जो फलश्रुति रहेगी वो क्या रहेगी, ठीक है, क्या आपको फलस्वरूप यूनिवर्स प्राप्त कराएंगे, कैसे प्राप्त कराएंगे, वो हम डीप में यहाँ पर देखते हैं पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। या let's see guys, you have here two of pentacles, hmm वो तो है, सी सिक्स ऑफ पेंटिकल्स। सी देखिए tarot कार्ड्स ने मुझे पहले ही आपके लिए सिक्स ऑफ पेंटिकल्स दिया था, ये रीडिंग का थीम ही यही है एंड आपके लिए रीडिंग में सिक्स ऑफ पेंटिकल्स ही निकला है, ठीक है, यस। उसके बाद है टेन ऑफ वॉन्ड्स है, ऑफ कोर्स ये तो है। बॉटम में देखते हैं गाइज, वो है सेवन ऑफ पेंटिकल्स है, ठीक है। मैं बॉटम का, बॉटम की एनर्जी यहाँ पर लेती हूँ, ठीक है। अभी दूसरा डेक लेते हैं, pile number two people, sorry pile number one people. यहाँ पर कुछ व्यूअर्स पाइल टू के हैं, जिस तरह मेरे जुबान से निकला है तो कुछ व्यूअर्स पाइल टू के हैं, ठीक है। या पाइल वन के लिए फलश्रुति क्या है, कैसे है, पाइल नंबर टू के, पाइल नंबर वन के लिए फलश्रुति क्या है, फलश्रुति क्या है, इसका टाइमिंग मैंने ऑलरेडी इंट्रोडक्शन में बताया है गाइस, आप इंट्रोडक्शन जाके सुनिए, ओके। देखिए यहाँ पर है फोर ऑफ सोर्ड्स हैं, okay, then you have here seven of cups, Knight of Pentacles, okay, and यहाँ पर है दी वर्ल्ड की energy, pile number one people. Okay, बहुत ही बहुत ही बेहतरीन energy, beautiful energy pile number one के व्यूअर्स के लिए मिली हुई है गाइस। ओके, आप बेकार ही परेशान होते हो, टेंशन लेते हो, या फिर मैं कहूँ तो दुनिया भर का बोझ आप अपने सिर पर, आप कंधों पे लेते हो, एंड यही कुछ आपकी लाइफ में ब्लॉकेजेस निर्माण कराते हैं, या फिर आपकी जो लाइफ है ये खुद ब खुद आपने, मैं कहूँ तो दूसरों का बर्डन ले लेकर ही खराब कर दी है पाइल नंबर वन पीपल। ठीक है, एंड फिर आप तरस रहे हो कि यार मेरे ज़िंदगी में कब आएगा, कब होगा, कब मुझे फलश्रुति मिलेगी। देखिए फाइव ऑफ वॉन्ड्स है यहाँ पर, बॉटम ऑफ द डेक का कार्ड। ठीक है, या पाइल नंबर वन पीपल अगर मैं कहूँ ना तो राशियाँ बता देती हूँ, क्योंकि वैसे तो ऑल ज़ोडिएक साइंस रहते हैं, लेकिन फिर भी लोगों को राशियाँ इंपॉर्टेंट लगती है, पता नहीं क्यों। ओके, तो यहाँ पर है Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Pisces, Scorpio. World की एनर्जी है, that means all zodiac signs available है पाइल नंबर वन में। ठीक है, पाइल नंबर वन कहीं ना कहीं अगर मैं बात करूँ ना तो आपकी ज़िंदगी में आपने काफ़ी कुछ खोया है। ओके, पैसों के चलते आपने काफ़ी खोया है, जॉब खोया हुआ है, लॉट ऑफ बर्डन आपके जॉब के चलते रहे, प्रेशर आप लोग देख रहे हो, फैमिली का टेंशन हो सकता है। ठीक है, आप लोग सारी चीज़ें कर तो रहे हो जॉब के चलते, आप लोग कोशिश तो कर रहे हो, लेकिन उसके रिजल्ट्स आपको नहीं मिल रहे हैं। ओके, जहाँ तक ये एनर्जी है पाइल नंबर वन पीपल, आप लोग यहाँ पर मनी के चलते, फिनांस के चलते काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हो। ठीक है, जॉब के चलते भी स्ट्रगल कर रहे हो, बिजनेस के चलते, इन्वेस्टमेंट के चलते काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हो गाइस। ओके, यहाँ पर इश्यूज मुझे फिनेंशियल टर्म से ज़्यादा दिख रहा है। ओके, मेजरली अगर कहूँ तो ओवरऑल अबंडेंस आप लोग चाहते हो गाइस। ओके, एक चीज़ नहीं चाहते हो, लेकिन अंदर से खुशी मिले वो खुशियाँ आप लोग चाहते हो। ठीक है, एंड ये ऐसी खुशियाँ चाहते हो जो लॉन्ग लाइफ रहे या फिर वो बार बार कम ज़्यादा ना हो। ठीक है, इस तरीके से खुशियाँ आप चाहते हो, स्टेबिलिटी आप लोग चाहते हो, इन शॉर्ट मैं कह सकती हूँ पाइल नंबर वन पीपल। ठीक है, सी आपकी ज़िंदगी में यूनिवर्स आपके फलश्रुति के तहत पहली चीज़ देने वाले हैं, वो है आपका मन, मनी प्रॉब्लम जो है, आपका जो फिनेंशियल प्रॉब्लम है वो कहीं ना कहीं ख़त्म होता मुझे दिख रहा है गाइस। ठीक है, जहाँ पर आपने बहुत मेहनत करी है, इन्वेस्ट करा है, आपका time इन्वेस्ट करा है, आपकी एनर्जी इन्वेस्ट करी है, आपके पैसे इन्वेस्ट करे हैं। ठीक है, आपने आ, हो सकता है काफ़ी पोर्टल्स में आपने अप्लाई करा हुआ है, ठीक है, उससे जवाब नहीं मिल रहा है, काफ़ी एग्जाम्स आप लोग फेल हो चुके हो, उसके रिजल्ट्स नहीं मिल रहे हैं, तो उसका जो वो जो प्रॉब्लम है ना कहीं ना कहीं हटता हुआ मुझे दिख रहा है।
ठीक है, तो पहली एनर्जी यहाँ पर फोर ऑफ सोर्ड्स है, तो आपने सरेंडर तो कर दिया है या फिर हो सकता है आप लोगों ने गिव अप कर दिया है, तो गिव अप ना करिए, क्योंकि आपका वेटिंग पीरियड जो है ये फलश्रुति आपको मिलनी ही मिलनी है। तो ये मनी फिनांसेस के चलते मुझे दिख रहा है गाइस। ओके, इससे कई ज़्यादा pile number one people job career के चलते मुझे दिख रहा है कि आपकी ज़िंदगी में ऑप्शंस बहुत ज़्यादा मिलेंगे। ओके, ऑफर्स आपको बहुत चारों तरफ से आएंगे, बहुत कहूँ तो चारों तरफ से आएंगे। ओके, चारों दिशा से आपको ऑफर आएंगे, बस आपको उन ऑफर्स को वाइजली चूज करना है, ना कि कंफ्यूजिंग एनर्जी में रहना है पाइल नंबर टू पीपल, क्योंकि आप लोग ना काफ़ी कंफ्यूज होते हो या फिर ना आप अपने ही माइंड में जगल करने लगते हो, तो वो जगलिंग फेज मुझे कहीं ना कहीं दिख रहा है, इस खत्म होता हुआ दिख रहा है इस फलश्रुति के स्वरूप। ठीक है, सो फिनेंशियल स्टेबिलिटी तो आ रही है, साथ ही साथ जॉब ऑफर्स भी मुझे आता हुआ दिख रहा है। ये करियर ऑफर हो सकता है, बिजनेस ऑफर हो सकता है, पार्टनरशिप हो सकता है आपका। ठीक है, या फिर आपको अब्रॉड जाना रहेगा तो वो भी मुझे फलश्रुति आपको मिलती हुई दिख रही है। लेकिन ऐसा जॉब रहेगा कि जहां पर आपकी ज़िंदगी में फिनेंशियल्स बढ़ने वाले हैं, क्योंकि आपने इसमें अपना time इन्वेस्ट करा है। जैसे कि मैंने कहा, इसके पीछे आप लोग काफ़ी भागे हुए हो। ठीक है, आप लोग नो डाउट दूसरों को मदद करते हो या फिर आप दूसरों के दूसरों के लिए दया भावना रखते हो, तो ये रिटर्न में तो आपको आना ही आना है पाइल नंबर वन पीपल। ठीक है, सी बैकग्राउंड में नॉइज हो रहा है गाइस, ओके, आप इग्नोर करिए। ठीक है, सो आपके ज़िंदगी में वो तमाम खुशियाँ इन रिटर्न आपकी तरफ आएगी, क्योंकि यहाँ पर यूनिवर्स आपकी ज़िंदगी में आपके वेटिंग पीरियड का फल आपको मिलकर रहेगा। ठीक है, यूनिवर्स आपको देंगे, आपको टेंशन नहीं लेना है, बेकार ही दूसरों का बर्डन आपको नहीं लेना है। पाइल नंबर वन पीपल, यहाँ पर कुछ व्यूअर्स पाइल टू के है गाइस। ठीक है, तो overall pile number one people अगर मैं बात करूँ ना, आप आपके सोच से परे यूनिवर्स आपको देंगे यहाँ पर। ठीक है, वर्ल्ड वर्ल्ड मतलब ऐसी एनर्जी है कि सारे जो बर्डन है अभी इस फलश्रुति के स्वरूप वो कंप्लीट हो जाएगा। आपका एक कार्मिक साइकिल इस सिचुएशन के लिए कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर मेजरली मुझे मनी, फिनेंसेस, जॉब का ही दिख रहा है गाइस। ओके, मनी के चलते ही दिख रहा है। अगर यहाँ पर लव लाइफ, रिलेशनशिप के मामले में भी कुछ कंफ्यूजन माइंडसेट रहेगा आपका, तो वो भी मुझे हटता हुआ दिख रहा है। लॉन्ग डिस्टेंस रहेगा तो ये भी सिचुएशन मीट हो जाएगा। ओके, मीट हो जाएगा, क्योंकि आपने इसमें इन्वेस्ट करा है गाइस, time इन्वेस्ट करा है। मैरिज का प्रॉब्लम है तो वो भी मुझे यहाँ पर एंड होता हुआ दिख रहा है। तो आपका एक साइकिल जो है वो कंप्लीट हो जाएगा इस फलश्रुति के स्वरूप, जहां पर अभी आपकी ज़िंदगी में बोझ है या फिर आपके माइंड में बोझ हो सकता है, आपके जहन में बोझ हो सकता है pile number two people. And इस इस सिचुएशन के लिए आप लोग कहीं ना कहीं आंखें बंद करके बैठे हो कि मुझे देखना ही नहीं है, मुझे देखना ही नहीं है, बस हो गया, मैं अब कितना इंतज़ार करूँ, क्या करूँ मैं, ओके। तो हो सकता है आप लोग की क्रॉसरोड सिचुएशन पर भी हो गाइस, इतने कंफ्यूज्ड हो कि आप लोगों ने रास्ता ही बंद कर लिया, दिल का रास्ता ही बंद कर दिया है गाइस, ओके। एंड आप अंदर ही अंदर घुटते हो, अंदर की भी लड़ाई है, बाहर की भी लड़ाई है, एक तरीके से ना आग, आग है आपके अंदर गाइस, एक फायर जग रहा है। इतना फ्रस्ट्रेशन होता है कि आप फायर जग रहा है पाइल नंबर वन पीपल आपके अंदर अंदर उमड़ रहा है गाइस, ओके। तो यहाँ पर यूनिवर्स बता रही है शांत हो जाइए, शांत हो जाइए, क्योंकि फलश्रुति के स्वरूप आपके ज़िंदगी में आपको सारी चीज़ें यूनिवर्स देने वाले हैं जो आपकी दुनिया कंप्लीट कराएंगे पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। तो वर्ल्ड ने ही सारे, अ, जवाब आपको दे दिए हैं, ओके। सारे आंसर्स इसी वर्ल्ड कार्ड में हैं पाइल नंबर वन पीपल। लेकिन मेजॉरिटी यहाँ पर मुझे गाइज आपकी ज़िंदगी में मनी फिनांसेस की ही स्टेबिलिटी आते हुए दिख रही है, ठीक है। मैरिज का क्वेश्चन है तो यस वो भी पूरा होगा, क्योंकि मैंने कहा वर्ल्ड है तो डेफिनेटली मुझे ऐसा दिख रहा है कि आप कहीं वर्ल्ड टूर करने जाओगे, ऐसा ऑफर मिलेगा कि जहाँ पर अब्रॉड जाने के हाई चांसेस है pile number two people, pile number one people, ठीक है। पाइल वन अब्रॉड जाने के हाई चांसेस हैं आपके, ठीक है। साथ ही साथ अगर आप रिश्ता देख रहे हो तो ये एनआरआई भी हो सकता है या फिर आउट ऑफ इंडिया का भी कोई रिश्ता आपकी तरफ आ सकता है, बढ़ सकता है। अगर पर्सन आपसे काफ़ी दूर है, आपका रिलेशनशिप किसी ऐसे पर्सन से जो दूर है, एंड उसके लिए हो सकता है कि आप लोग बर्डन ले रहे हो कि यार ये कब मुझे हाँ बोलेगा, तो वो डेफिनेटली आपकी तरफ आएगा, ठीक है। तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, सोचना नहीं है गाइज, आप लोग काफ़ी सोचते हो इसके चलते, ठीक है। तो यस यहाँ पर आपके लिए एंजल नंबर्स दिखाई देंगे या फिर दिखते रहेंगे कुछ व्यूअर्स के लिए, वो है triple seven, triple two, triple four, triple six, triple one भी है कुछ व्यूअर्स के लिए, ट्रिपल वन है, twenty one, twenty one, twelve twelve, twelve twelve angel number, ten ten angel numbers, ठीक है। ट्रिपल फाइव भी कुछ व्यूअर्स के लिए हो सकता है गाइज, ठीक है। यहाँ पर रेमेडी की बात करूँ तो आपको रेमेडी करना है, दान करना है गाइस, चैरिटी वर्क करना ना छोड़े, ओके। छोटी सी छोटी भी क्यों ना हो, पानी देने का काम क्यों ना हो, आपको चैरिटी वर्क करना है। क्योंकि मुझे कमेंट सेक्शन में मिला था कि मैम रेमेडीज़ भी बताया करें। सी आप लोगों को हर एक रीडर रेमेडी बताता है तो आप हर एक चीज़ नहीं कर पाते हो, ठीक है। तो सिंपल सी रेमेडी मैंने बताई है, ऑलरेडी आप लोग ये चीज़ कर रहे हो तो उसको ही फॉलो आपको करना है, ठीक है। चैरिटी वर्क कुछ भी करिए, पैसे दान आपको नहीं करना है गाइस, ठीक है। पैसे दान नहीं करना है, मैं हमेशा रीडिंग में कहती हूँ कि पैसे आपको दान नहीं करना है, क्योंकि सामने वाला उस पैसे का इस्तेमाल किस तरीके से करता है हमें नहीं पता है, ठीक है। तो पैसे किसी को भी दान, दान नहीं देना, आप खाना दान कर सकते हो, पानी दे सकते हो, अनाज दान कर सकते हो, फल दे सकते हो, ठीक है, या फिर आप किसी को कपड़े दान कर सकते हो, ठीक है, पुराने कपड़े नहीं, अच्छे अच्छे कपड़े दान से कर सकते हो, कंबल दान कर सकते हो, ठीक है। आपके हिसाब से दान करिए गाइज, आप, आप जितना अफोर्ड करते हो उतना ही करना है, आपके हैसियत के हैसियत से बाहर नहीं आपको दान करना है। ये सिंपल सी रेमेडी पाइल नंबर वन के लिए है, जो कि हमारे रीडिंग का टॉपिक ही है गाइस। ओके, थीम है हमारे रीडिंग का, रीडिंग का थीम ही है गाइस। एंड आप जितना दोगे इन रिटर्न आपको मिलकर ही रहेगा। आप ऑलरेडी कर रहे हो तो इन रिटर्न आपकी ज़िंदगी का जो सर्कल है वो कंप्लीट हो जाएगा पाइल नंबर वन, ठीक है। टेंशन ना लीजिए गाइस, भले ही आपकी यहाँ पर उम्र हो गई है पाइल वन, जैसे कि मैंने ऑलरेडी कहा था आप लोग एज्ड लोग हो यहाँ पर, तो एज्ड ही क्यों ना हो, आपकी ज़िंदगी का सर्कल कंप्लीट हो जाएगा। देर ही सही बट दुरुस्त आपकी ज़िंदगी में होगा पाइल नंबर वन, ठीक है। सो यहाँ से एक ही एनर्जी लेते हैं पाइल वन, देखते हैं एंजल्स आपको क्या बता रहे हैं। वाव, देखिए यहाँ पर फेसिंग द फियर. ओके, मैंने ये आपको पहले ही कहा, कही थी गाइस कि कुछ ना कुछ आप लोग सोचते हो एंड ये सोच के वजह से हो सकता है कि आप लोग काफ़ी डरते भी हो, ठीक है, कि होगा या नहीं होगा, कब होना है, मेरा ट्रस्ट खोता जा रहा है, बस हो गया, इनफ इज इनफ। तो इस तरह से आपके जो क्वेश्चंस रह रहते हैं ना, तो इसके चलते देवी माँ ने कहा है, काली माँ ने आपको कहा है कि फेसिंग योर फियर, तो आपके अपने डर को काबू करना है, आपके अंतर्भाव को आपको जगाना है। ओके, आप आपके लाइफ में लिटरली मेजर spiritual चेंजेस हो रहे हैं, दैट्स वाई आपको अब तक नहीं मिल रहा था गाइस। ओके, तो अभी चांस है कि आपको इसको बोना है। ओके, आपके इस स्पिरिचुअलिज्म को, आपके इस हार्डवर्क को आपको बोना है, किसके जरिए से? चैरिटी के जरिए से गाइस। ओके, अच्छे कर्मों से आपको बोना है। आप ऑलरेडी बो चुके हो तो डेफिनेटली उसके फल आपको मिलकर रहेगा, उसका फलश्रुति, उसकी फलश्रुति या फल प्राप्ति आपको मिलकर रहेगी यूनिवर्स की तरफ से। ये काली माँ की ब्लेसिंग्स आपके लिए है गाइस, ठीक है। एंड लिटरली अगर मैं कहूँ ना गाइस, तो काली माँ ने वही जवाब दिया है जो मैंने अभी आपको ओवरऑल रीडिंग में बताया है। तो टेंशन ना लीजिए, रिलैक्स रहिए एंड ज़्यादा बर्डन ना लीजिए। खुद का भी बर्डन आपको नहीं लेना है, दूसरों का बर्डन तो बिल्कुल भी नहीं लेना है गाइस। दुनिया गई तेल लेने, ओके, हमें नहीं, हमें लेना देना नहीं है उनसे, हमें और हमारे ईश्वर से ही हमें लेना देना है, ठीक है। Pile number one people, so yes pile one ये थी आपके लिए रीडिंग गाइस। मैंने टाइमलाइन आपको ऑलरेडी बताया है, ठीक है। सिक्स मंथ्स, सिक्स हफ्ते या सिक्स डेज, हालांकि ये फलश्रुति की रीडिंग है, फल प्राप्ति की रीडिंग है, तो मैक्सिमम सिक्स मंथ्स के लिए ये टाइमिंग रहेगा पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। सो इसी के साथ मैं रीडिंग एंड करती हूँ pile one, and I hope guys ये आपसे रेजोनेट जरूर करा होगा। यस, मुझे कमेंट्स में बताना ना भूलिए, साथ ही साथ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। So thank you for listening, bye bye, take care, God bless you and love you all.
So hi pile two people. So अगर आपके नाम के इनिशियल, नाम का पहला अक्षर पाइल नंबर टू में आता है, जो कि B D F G J L N Z P R T V N X है, तो ये पाइल नंबर टू है and welcome on your reading guys. तो कहीं ना कहीं आज का जो टॉपिक है ये मुझे खुद tarot कार्ड नहीं दिया है एंड ये यूनिवर्सल मैसेज है कि मुझे कहा गया है कि इसी टॉपिक पर रीडिंग करना है। एंड यस, रीडिंग का टॉपिक यही है कि आपका, आपकी जो फलश्रुति है, फल प्राप्ति है, वो मिलकर ही रहेगी। ठीक है, आपने जितना दिया है उसका फल स्वरूप आपको मिलकर ही रहेगा यूनिवर्स की तरफ से। कब मिलेगा मैंने ऑलरेडी इंट्रोडक्शन में बताया है, आप इंट्रोडक्शन जाके सुनिए गाइज। ओके, टाइमिंग है यहाँ पर सिक्स मंथ से लेकर सिक्स हफ्ते या सिक्स डेज। हालांकि ये फलश्रुति की रीडिंग है तो यहाँ पर मैक्सिमम सिक्स मंथ्स का टाइमिंग रहेगा गाइज। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर पाइल नंबर, अ, वन हो या फिर पाइल नंबर टू हो, हम हमारे लाइफ में तमाम चीज़ें करते हैं गाइज, तमाम चीज़ें करते हैं, लेकिन हमारी ज़िंदगी में ना फलश्रुति हमें नहीं मिलती है, फल प्राप्ति नहीं मिलती है। ठीक है, या फिर हम फल प्राप्ति के, अ, करीब जाते जाते रह जाते हैं। ठीक है, यही कुछ मुझे पाइल टू के लिए दिख रहा है गाइस। ठीक है, अगर मैं एनर्जी की बात करूं, यस मैं एनर्जी रीडर हूँ, क्योंकि ये टॉपिक के चलते, अ, पाइल के चलते मैं कुछ चीज़ बताती हूँ एंड ज़रूरी नहीं हर एक चीज़ रेजोनेट करे, क्योंकि general reading होती है गाइस। ठीक है, तो पाइल नंबर टू मुझे आपके लिए ऐसा नज़र आ रहा है गाइस कि आप लोग अपने लाइफ में ना किसी थर्ड पर्सन के वजह से काफ़ी पिस रहे हो यहाँ पर, पता नहीं क्यों, बट, uh, कोई थर्ड पर्सन, थर्ड सिचुएशन ऐसा होता है आपकी ज़िंदगी में कि आपके, आप जितना मेहनत करते हैं ना, उसकी जो मलाई है वो थर्ड पर्सन ही लेकर जाता है। ठीक है, से आपको रेजोनेट करके लेना है आपकी ज़िंदगी से कि क्या मसला है। मैं आपको यहाँ पर सिचुएशंस नरेट कर रही हूँ, बता रही हूँ। ठीक है, आपको सिर्फ रेजोनेट करके लेना है गाइज। लेकिन पाइल नंबर टू पीपल, अगर मैं बात करूँ ना, तो आप ऐसे सोल्स हो कि आप लोगों को देना ही जानते हो। ओके, अ, फ्रेंड्स को बांटना जानते हो, फ्रेंड्स बनाना जानते हो, फ्रेंड्स बनाना पसंद है आपको। ठीक है, या फिर, अ, फ्रेंड सर्कल आपको पसंद रहेगा, लॉट ऑफ फ्रेंडशिप आप लोग करते हो, लेकिन, लेकिन यहाँ पर ना आप उनके लिए सब कुछ करते हो, लेकिन जब मौका आता है ना तो यही फ्रेंड्स, यही मित्र आपको धोखा देकर आपकी ज़िंदगी से सारी चीज़ें लपेट कर भाग जाता है या जाती है गाइस। ठीक है, तो यहाँ पर थर्ड पर्सन मुझे बहुत ज़्यादा ट्रिगर कर रहा है पाइल नंबर टू वालों के लिए। ठीक है, कि आप लोग सब कुछ करते हो गाइस, लेकिन ये थर्ड पर्सन के वजह से हो सकता है कि आप अपने ज़िंदगी में काफ़ी प्रॉब्लम्स देखते हो, ये थर्ड पर्सन आपको इन्फ्लुएंस करता है, या फिर आप जल्दी दूसरों के बातों को समझ लेते हो, या फिर आप दूसरों की बातें सुनकर हो सकता है कि आपने पैर पर आप खुद ही कुल्हाड़ी मार लेते हो। पाइल नंबर टू पीपल, तो आपको सतर्क रहना है पाइल टू यहाँ पर। ठीक है, फलश्रुति तो आपको मिलकर रहेगी, लेकिन आपको अपने आप जो कर रहे हो ना वो दूसरों को बताना नहीं है गाइस, दूसरों को आइडियाज देना नहीं है, दूसरों को जज करना, दूसरों को आइडियाज देना बंद करिए, क्योंकि आपके लिए वार्निंग साइंस है पाइल नंबर टू पीपल, ठीक है। ये यूनिवर्स आपको वार्निंग दे रहे हैं, मैं नहीं दे रही हूँ यहाँ पर, ठीक है। हालाँकि फलश्रुति आपको मिलकर ही रहेगी, जहां पर आपने दिया है उससे कई ज्यादा आपको प्राप्त होगा, लेकिन आपको वार्निंग्स है कि आप जो करोगे या कर रहे हो वो किसी से भी जाहिर नहीं करना है जब तक आपका काम नहीं बनता है तब तक, ठीक है। चाहे आपकी प्रोफेशनल लाइफ हो, पर्सनल लाइफ हो, मैरिज लाइफ हो, रिलेशनशिप हो, बिजनेस हो आपका, इन्वेस्ट करना चाहते हो कहीं पर, घर लेना है, मकान लेना है, ज़मीन लेना है, किसी से भी जाहिर नहीं करना है। पाइल नंबर टू पीपल, आपके घर वालों से आप जाहिर कर सकते हो, जो आपके ब्लड रिलेशनशिप में उनसे जाहिर कर सकते हो, लेकिन कुछ व्यूअर्स के लिए हो सकता है गाइस कि आपके ब्लड रिलेटिव्स भी है कि जो आपका फ़ायदा उठाते हैं। कुछ व्यूअर्स के लिए मैसेज है पाइल टू, ठीक है। तो आपको सतर्क रहना है। तो चलिए डीप में हम रीडिंग देखते हैं पाइल नंबर टू पीपल के लिए कि क्या है सिचुएशन आपकी ज़िंदगी का एंड कहाँ पर आप लोग दे रहे हो, शेयर कर रहे हो एंड आपके फलश्रुति आपको कब कब और कैसे मिलेगी, ठीक है। कब मैंने ऑलरेडी आपको टाइमिंग बताया है, सो फलश्रुति आपको कैसे मिलेगी pile number two people, let's see guys. Okay, या pile number two, let's see. See page of swords, hmm, you have then ace of wands, या वो तो है पेज ऑफ वॉन्ड्स। देखिए पेज ऑफ सोर्ड्स भी है, पेज ऑफ वॉन्ड्स भी है गाइस, तो आपको तैयार रहना है। पाइल नंबर टू बॉटम में देखते हैं क्या है, टेन ऑफ वॉन्ड्स है, हम्म <laughs> वो तो है। Pile two, let's see. Okay, दूसरे डेक से भी लेते हैं। ओके, हम्म, यहाँ पे ना लव सिचुएशन भी है कुछ व्यूअर्स के लिए गाइस, लव सिचुएशन है, पार्टनरशिप भी हो सकता है आपका, ठीक है, आपके स्पाउस, आपका स्पाउस भी हो सकता है गाइस। ओके, आपका स्पाउस, आपका रिलेशनशिप किसी से है तो वो भी आपका फ़ायदा बहुत उठाता है मनी के टर्म्स पे, इमोशनल टर्म्स पे। ओके, ये एनर्जीज मुझे मिल रही है, दैट्स वाई बता रही हूँ गाइस। ओके, तो दूसरे डेक से भी लेते हैं कि क्या फलश्रुति आपको मिलेगी pile number two people. Hmm, see queen of cups है, या वो तो है, टेन ऑफ, सॉरी टेन नहीं, सिक्स ऑफ कप्स है। टेन मैंने कहा तो हो सकता है फैमिली, फैमिली आपको मिल सकती है। नाइट ऑफ पेंटिकल्स है, यहाँ पर पाइल वन का कुछ व्यूअर्स है गाइस। ओके, पाइल नंबर वन में भी कुछ व्यूअर्स थे। थ्री ऑफ सोर्ड्स है <laughs> वो तो है। Third party situation pile number two के लाइफ में है guys, for sure. Three of swords जैसी निकली है ना, यस थर्ड पार्टी सिचुएशन है।
ओके, एंड यहाँ पर बॉटम ऑफ द डेक देखते हैं क्या है। देखिए five of swords, hmm, pile 2। या यहाँ पर ना गाइज अगर मैं कहूँ ना तो, उम, आपके लाइफ में ना लोगों का इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा है गाइज। ओके, सी लोगों के आप लोग बात सुनते रहोगे या फिर लोग आपको ज़्यादा इन्फ्लुएंस करते रहेंगे, ठीक है, या फिर आप लोगों पर अंधा विश्वास रखते हो। एंड यही चीज़ है पाइल 2 कि आपकी ज़िंदगी में ना, उम, फलश्रुति, फलश्रुति से आप लोग दूर रहते हो। ओके, जो आप करते हो ना उसके रिजल्ट्स मिलने के लिए आपको, आपको मिलते ही नहीं है, ऐसा मैं कह सकती हूँ, ठीक है। हार्ट ब्रोकन सिचुएशन आपका काफ़ी बार होता है गाइस, काफ़ी बार दिल टूटता है आपका, लोग ही तोड़ते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर ना मुझे सी देखिए ये कार्ड भी नीचे गिर गया। यस, यहाँ पर ये कार्ड पेज ऑफ वॉन्ड्स के लिए गिरा है। ओके, कहीं ना कहीं मैं बताती हूँ, ये Pile 1 के लिए नहीं गिरा, Pile 2 के लिए गिरा। <laughs> ओके, सी यहाँ पर अगर मैं बताऊँ ना पाइल नंबर 2 पीपल, तो लोगों का हत-, हस्तक्षेप बहुत ज़्यादा है आपकी ज़िंदगी में, इंटरफेरेंस। तो पहली चीज़, लोगों पर आंख बंद के भरोसा करना बंद करिए पाइल 2। ये मैंने आपको पहली एडवाइस दी थी। ओके, या इससे पहले मैं आपको ज़ोडिएक साइंस बता देती हूँ, क्योंकि ज़ोडिएक साइंस बहुत सारे लोगों को मैंडेटरी होता है, पता नहीं क्यों, बट यहाँ पर ज़ोडिएक साइंस है, एरीज लियो सजिटेरियस है, कैंसर पाइसेस स्कॉर्पियो है, जेमिनी लिब्रा एक्वेरियस है, टॉरस होगा कैप्रिकॉर्न है, ठीक है। वैसे तो ऑल ज़ोडिएक साइंस मुझे दिख रहे हैं, ठीक है। अरे यार ये बार बार गिर रहा है, ठीक है। या पाइल नंबर 2 क्या एनर्जी है पता नहीं, बट बार बार ये गिर रहा है। हम्म, ठीक है। यस, Pile 2 अगर मैं बात करूँ ना, हम्म, तो आप लोग ना काफ़ी लंबे समय से अपने बारी का इंतज़ार कर रहे हो गाइस, बारी का इंतज़ार कर रहे हो। एंड ना आप, मैंने कहा कि लोगों के वजह से आपकी ज़िंदगी में ना आप खुद पीस भी रहे हो, खुद घुट भी रहे हो, घुट रहे हो एंड चोट भी खाए हुए हो गाइस। मतलब लोगों ने आपको फटकारा है, यूज करके आपकी ज़िंदगी से भाग गए हैं, कंप्लीटली निचोड़ कर भाग गए हैं, ऐसा मैं कह सकती हूँ पाइल नंबर 2 पीपल, ठीक है। जैसे शब्द आ रहे हैं मैं वही बता रही हूँ, मैं शुगर कोट कुछ भी नहीं कर रही हूँ गाइस, ठीक है। एनर्जी वाकई में आपकी देख पा रही हूँ कि निचोड़ कर लोगों ने आपको मझधार पर छोड़कर चले गए हैं। ना सिर्फ मझधार पर छोड़ा है गाइस, लेकिन आपका इतने बुरी तरीके से दिल तोड़ा है कि आपकी सिचुएशन अभी कुछ व्यूअर्स के लिए ऐसी हो सकती है कि यार बस हो गया, बस हो गया, अंत हो चुका है अभी यूनिवर्स, मुझे, मुझे कब आप अपनी तरफ बुला लेते हो। इस कदर भी एनर्जी कुछ व्यूअर्स के लिए हो सकती है पाइल नंबर 2 पीपल। कुछ व्यूअर्स तो Pile 2 के सुसाइडल थॉट्स भी आ रहे, आए रहेंगे।
आते रहेंगे आपको, या फिर आप सुसाइड करने की भी सोच रहे होंगे इन लोगों के वजह से। क्योंकि आपकी ज़िंदगी में मैंने कहा कि लोगों का इंटरफेरेंस ज़्यादा है, ये जानबूझकर करते हैं या फिर आप उनको इनवाइट करते हो, मुझे नहीं पता पाइल नंबर टू पीपल। लेकिन पहली चीज़, लोगों को बढ़ावा देना बंद करिए, ठीक है। आपको सिर्फ अपने आप तक सीमित रखना है, ईश्वर को सीमित रखना है, ठीक है। लोगों को कुछ भी बताया ना करिए, जो आपका सीक्रेट है वो आप तक सीमित आपको रखना है, ठीक है। चाहे वो आपका लव लाइफ हो, चाहे वो आपका प्रेयर क्यों ना हो, आपके मैनिफेस्टेशंस क्यों ना हो, चाहे आपका रिचुअल क्यों ना हो, वो चीज़ें किसी से भी बांटनी नहीं होती हैं। Pile number two people, personal life भी किसी से बांटना नहीं है गाइस, ठीक है। लव लाइफ आपको बांटना नहीं है, पर्सनल लाइफ नहीं बांटना है, क्योंकि ये चीज़ें आपको लोग ट्रिगर करते हैं फिर बाद में इसी चीज़ के वजह से कंपटीशन करते हैं, या फिर मैं कहूँ तो लोग आपको मेंटली हरास करते हैं, डिस्टर्ब करते हैं इस ये चीज़ें की वजह से जो आप उनको बताते हो, ठीक है। ये जेलस होते हैं, दैट्स वाई आपसे ऐसे करते गाइस ये, ठीक है। सो आपके जो लाइफ में मसले हैं या फिर आप जो फलश्रुति की तरफ नहीं जा रहे हो, ये सारे फसाद की जड़ आपके आसपास के लोग हैं, ठीक है। तो फलश्रुति आपको क्या प्राप्त होगी यूनिवर्स की तरफ से? मैंने जो जो चीज़ें अभी आपको बयां करी हैं, अगर आप इन चीज़ को फॉलो करते हो तो डेफिनेटली आपको फलश्रुति मिलकर ही रहेगी, क्योंकि रीडिंग का टॉपिक यही है गाइस, ठीक है। तो फलश्रुति पहले चीज़ आपको यही मिलेगी कि आपके ज़िंदगी में ना कोई ऐसा पर्सन एंटर करने वाला है जो आपके इस स्थिति से बाहर निकालेंगे, ठीक है। वो पर्सन कहीं ना कहीं आपके, मैं कहूँ तो दिल को काफ़ी समझने वाला है, या फिर मैं कहूँ तो आपके दिल के काफ़ी करीब रहेंगे, ठीक है। ये स्पेसिफिकली कोई फीमेल ही मुझे दिख रही है गाइस, फीमेल है, ठीक है, फीमेल है। मैंने कहा कि लोगों पर ट्रस्ट ना करिए, बट ये फीमेल ऐसी रहेगी कि ये आपको बहुत ज़्यादा समझेगी। ये आपकी मदर हो सकती है, आपकी सिस्टर हो सकती है, आपकी आ, आपके घर की कोई भी फेमिनाइन एनर्जी हो सकती है गाइस, ओके, आपकी सहेली भी हो सकती है। लेकिन आप बाहर के लोगों पर भरोसा ना करिए गाइस, क्योंकि ये एनर्जी मुझे आपके करीब की ही दिख रही है, ओके, करीबी की है, यस। तो कहीं ना कहीं आपके लाइफ में जो भी अभी आप वेटिंग पीरियड देख रहे हो, तो उस सिचुएशन से बाहर निकालने के लिए कोई फेमिनाइन एनर्जी आपको उस चीज़ से बाहर निकालेगी, आपके स्ट्रेस से बाहर निकालेगी, ओके। मैं ऐसे नहीं कह रही हूँ कि सारे पर्सन बुरे होते हैं, नहीं, पांच उंगलियां सेम नहीं होती हैं, ठीक है। तो हर एक इंसान बुरा होता है ऐसा नहीं है, बट आपको परख के लेना है कि कौन मेरे लिए अच्छा है, कौन मेरे लिए बेहतर है, उस हिसाब से आपको लोगों पर ट्रस्ट करना है, ठीक है। ज़्यादा अंदर की चीज़ें बयां ना करिए गाइस, ओके, बांटा ना करिए, ये मैं कह सकती हूँ, ठीक है। दूसरी चीज़ मुझे दिख रही है फलश्रुति के स्वरूप, जहाँ पर आप लोग काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हो, मेहनत कर रहे हो, जो आपकी ज़िंदगी में घने बादल है ना पाइल नंबर टू पीपल, वो कहीं ना कहीं हटते हुए मुझे नजर आ रहे हैं, ठीक है। सो घने बादल मुझे दिख रहा है कि ये आपके काफ़ी बचपन से हो सकता है, पास्ट लाइफ से हो सकता है कुछ व्यूअर्स के लिए, लेकिन बचपन से हो सकता है गाइस कि आप लोग काफ़ी स्ट्रगल करते ही जा रहे हो, करते ही जा रहे हो एंड उसका फल नहीं मिल रहा है, रिजल्ट्स नहीं मिल रहा है। तो ये रिजल्ट्स मुझे आता हुआ दिख रहा है पाइल नंबर टू के लिए, ओके। कहीं ना कहीं मुझे आपकी ज़िंदगी में काफ़ी अच्छे फ्रेंड्स आते हुए दिख रहे हैं, एक अच्छा प्यार आता हुआ दिख रहा है, बच्चे की एंट्री मुझे आते हुए दिख रही है। अगर आप कंसीव के लिए वेट कर रहे हो, कंसीव के लिए फलश्रुति देख रहे हो गाइस, तो वो मुझे पाइल नंबर टू के लिए आता हुआ दिख रहा है। पाइल नंबर वन के लिए नहीं था, प्रेगनेंसी कंसीव के रिलेटेड एनर्जी नहीं थी, हालांकि पाइल नंबर टू की यहाँ पर मुझे मिल रही है कि जहाँ पर अभी आप बहुत कोशिश कर रहे हो, जहाँ पर आप लोग मेंटली डिस्टर्ब हो चुके हो, आपके सवालात बहुत ज़्यादा हो सकते हैं उस स्पेसिफिक सिचुएशन के लिए, तो वहाँ पर वो फलश्रुति आपको मिलकर रहेगी, ओके। चाहे वो कोई पार्टनर हो, बच्चा हो, पेट हो, फैमिली हो, फ्रेंड्स हो, या फिर मैरिज हो, ठीक है, जो जो आप बचपन से भुगत रहे हो गाइस, तो वो फलश्रुति आपको अभी मिलकर रहेगी। छः महीने का time मैंने यहाँ पर आपको दिया है एज पर योर एनर्जी, ये general reading है गाइस, ठीक है। साथ ही साथ मुझे कहीं ना कहीं ये फलश्रुति भी दिख रही है गाइस कि कुछ व्यूअर्स का ना यहाँ पर जॉब, करियर, प्रोफेशन का भी सवाल हो सकता है, तो एक्टिवली आपकी तरफ कोई जॉब ऑफर आएगा, एक्टिवली आपकी तरफ कोई जॉब ऑफर मुझे आता हुआ दिख रहा है, जहाँ पर आपको मैं कहूँ तो आपके करियर करियर की जो गाड़ी है ना वो आगे बढ़ेगी गाइस, ओके। जो अब तक आप लोग वेट कर रहे थे, आ, मैंने कहा कि घने बादल है, तो ये करियर टर्म्स में भी हो सकता है गाइस कि आपको आगे का नज़र नहीं आ रहा है, तो actively fresh openings, fresh start, या फिर मैं कहूँ तो एक्साइटमेंट आपके जॉब एंड करियर के लिए होगा। ये एग्जाम्स के लिए भी हो सकता है कि वहाँ पर आपको फलश्रुति मिलकर रहेगी। इन शॉर्ट आपके जॉब, प्रोफेशन, करियर के लिए जो वेटिंग पीरियड था वहाँ पर एक पुश आपको मिल जाएगा, जो कि आपकी ज़िंदगी का फल श्रुति रहेगी या फिर फल प्राप्ति रहेगी। पाइल नंबर टू पीपल, जैसे आपसे रेजोनेट होता है वही लेना है, क्योंकि मुझे एक्टिवली कुछ एनर्जीज चेंजेस होते हुए दिख रही है आपके मनी के चलते, इन्वेस्टमेंट के चलते, करियर के चलते, ओके। एंड आप लिटरली इस पर काम भी करोगे, साथ ही साथ ऐसा भी मौका रहेगा कि ये आपके लोकेशन से दूर रहेगा पाइल नंबर टू, ठीक है। बहुत ही कम व्यूवर्स के लिए हो सकता है ये ऑनलाइन रहे, अब्रॉड का रहे, बहुत ही कम व्यूवर्स के लिए हो सकता है गाइज। ये ऑनलाइन से भी आ सकता है, जैसे कि मेरे जुबान से ऑनलाइन निकला है, सो ये ऑनलाइन जॉब पोर्टल से भी एक्टिवली कोई आपसे कनेक्ट कर सकता है। एंड इसके चलते हो सकता है कि आप लोग आपके लोकेशन को छोड़कर दूसरे लोकेशन पर जाओगे, ठीक है। सबसे फाइनल फलश्रुति मुझे आपके लिए दिख रही है गाइज कि जहां पर आपका दिल टूटा हुआ है, कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में उम्मीद के दरवाजे वापस खोलेंगे यूनिवर्स, ठीक है। यहाँ पर रिलेशनशिप में अगर किसी ने आपका दिल तोड़ा हुआ है तो कोई ऐसा पर्सन फ्रेश एनर्जी के साथ आपकी ज़िंदगी में आएगा या फिर अट्रैक्ट हो जाएगा कि जहाँ पर आपके वेटिंग पीरियड का फल मिलेगा। साथ ही साथ आपके दुखी दिल को वो एक, मैं कहूँ तो मरहम लगाने का काम करेगा पाइल टू, ठीक है। आपके जख्मी दिल को ये मरहम लगाने का काम करेगा ये इंसान, ठीक है, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो। एंड मैंने कहा था ये, ये कार्ड जो है दो बार इस कार्ड पर गिरा है, दैट मीन्स आपको ज़्यादा दुखी नहीं होना है। जो आपकी ज़िंदगी में फिसल गया है उसको जाने दीजिए। अगर आप थर्ड पार्टी सिचुएशन में हैं तो कहीं ना कहीं आपका पर्सन को कम्युनिकेट करेगा, आपकी ज़िंदगी से थर्ड पार्टी सिचुएशन चली जाएगी एंड आपका पर्सन एक फ्रेश एनर्जी के साथ आएगा। आपका रिलेशनशिप बिल्कुल भी ख़त्म हो चुका है तो कहीं ना कहीं न्यू पर्सन एक न्यू एनर्जी के साथ, एक्साइटमेंट के साथ, फिजिकल अट्रैक्शन के साथ आपकी तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा, ठीक है। It's a major transformation pile number two आपके लिए, ओके। न्यू एनर्जी है, न्यू इंथुसियाज्म रहेगा, फ्रेश एनर्जी रहेगी, तो आपको भी कॉन्फिडेंटली इसको होल्ड करना है या फिर इस एनर्जी को पकड़ना है पाइल नंबर टू पीपल, ठीक है। क्योंकि मैं समझ सकती हूँ पाइल टू आप लोग लव लाइफ में, पार्टनरशिप में काफ़ी झूल रहे हो। देखिए काफ़ी झूल रहे हो आप लोग, एक तरीके से मेंटल डिस्टर्बेंस आप अपनी ज़िंदगी में देख रहे हो, ठीक है। काफ़ी कम हद तक मुझे मनी के चलते दिख रहा है, लेकिन यहाँ पर मुझे relationship, emotions, love life, marriage life, इसके लिए काफ़ी दिख रहा है गाइस पाइल नंबर टू पीपल, ठीक है। एज यहाँ पर मुझे आप लोग सारे एज ग्रुप के दिख रहे हो, लेकिन कुछ व्यूअर्स हो सकते हैं कि काफ़ी एज्ड भी हुए, एज्ड है आप लोग, लेकिन आपकी शादी अब तक नहीं हुई है, या फिर कोई पर्सन आया ही नहीं आपकी ज़िंदगी में, या फिर कोई आपको भाया ही नहीं, या फिर आपको सिर्फ आपकी ज़िंदगी से खेल कर वो आपसे भाग गया। एंड आप वेटिंग पीरियड, आप वेट करते ही रहें, आप फलश्रुति के लिए वेट करते ही रहे, लेकिन अब समय बदलेगा क्योंकि आपके ज़िंदगी में कोई ऐसा ऑफर देगा कि आप लोग लिटरली सोचोगे कि यार मेरी ज़िंदगी बदल कैसे गई, ठीक है। तो इसके लिए आपको भी अपना अंदर का कॉन्फिडेंस बढ़ाना है, एंड जितना आपने दिया है उसका फल तो आपको मिलकर रहेगा। साथ ही साथ यहाँ पर आपको भी कोशिश करनी है, आपको भी हीलिंग लेनी है, क्योंकि थ्री ऑफ सोर्ड्स है तो आप लोग काफ़ी ब्रोकन हार्ट सिचुएशन से गुजर रहे हो। फैमिली की प्रॉब्लम हो सकती है, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम हो सकती है, थर्ड पार्टी सिचुएशन हो सकता है। जो भी रहे आपके दिल को सहलाना है, आपको खुद को प्यार करना है, सेल्फ लव करिए एंड आपके खोए हुए कॉन्फिडेंस को, इच्छा शक्ति को बढ़ाइए पाइल नंबर टू पीपल। इसी के चलते ही फलश्रुति आपको मिलकर रहेगी। ये ऑलरेडी लिखित है कि आपको फलश्रुति मिलने वाली है, तो इसके लिए आपको भी तैयार रहना है, आपको अपने दिल को प्यार देना है इस एनर्जी को एक्सेप्ट करने के लिए पाइल नंबर टू पीपल, ठीक है। कुछ व्यूअर्स तो यहाँ पर खुद साइकिक हो सकते हैं गाइज, आप लोग खुद tarot रीडर्स हैं यहाँ पर, लेकिन फिर भी आप लोग ये एनर्जी देख रहे हो अपने लाइफ में। आपको सारी चीज़ें पता है, आप हीलर हो सकते हो खुद, रेकी हीलर है आप लोग, एस्ट्रोलॉजर हो सकते हो, tarot रीडर हो सकते हो आप लोग खुद। आप इस हार्ट ब्रोकन सिचुएशन से गुजर रहे हो गाइज, ठीक है। आप जानते हो क्या करना है क्या नहीं करना है, बट आप लोग ना, आपका कॉन्फिडेंस आप लोग खो चुके हो पाइल टू, ठीक है। तो बिल्ड करिए गाइज, बिल्ड करिए, ओके। यहाँ पर बहुत सारे व्यूवर्स मुझे बताते हैं मैम आप रेमेडीज दिया करिए। सी रेमेडीज हर कोई रीडर देता है, तो आप लोग क्या क्या करोगे गाइज, ओके। फलश्रुति तो आपको मिलने वाली है, लेकिन अगर मैं रेमेडी की बात करूँ तो जैसे कि मैंने इंट्रोडक्शन में बताया था, ये कार्ड मुझे tarot कार्ड्स ने ही बताया कि इस पर मुझे, मुझे रीडिंग करना है, इस टॉपिक पर रीडिंग करना है, ठीक है। तो यस, ये फलश्रुति तो आपको मिलेगी, लेकिन छोटी छोटी रेमेडीज भी आपको करना है। जैसे कि आपको भूखे को खाना खिलाना है, पानी देना है, ओके, पंछियों को पानी दीजिए, खाना, खाना खिलाइए, दाना खिलाइए, गरीबों को दान करिए, ठीक है, अनाज दान करिए, फल दान करिए, या फिर खाना खिलाइए उनको। पैसे दान नहीं करना है गाइस, मैं कभी भी बढ़ावा नहीं देती कि पैसे आपको दान करना है लोगों को, क्योंकि उन पैसे से वो लोग क्या करते हैं हम नहीं जानते हैं, ठीक है। तो पैसे कभी भी दान ना करिए, इंस्टेड आप ये चीज़ें उनको दे सकते हो। कपड़े भी दान कर सकते हो, बट नए नए कपड़े आपको दान करना है, पुराने नहीं, ओके। आपके हिसाब से आपको करना है, आप जितना अफोर्ड कर पाते हो, जितना आप दे सकते हो उतना ही आपको देना है। Pile number two people, okay, आपके हैसियत के बाहर आपको देना नहीं है गाइस, ठीक है। छोटी सी छोटी चीज़ क्यों ना हो, आपको वो करनी है। बच्चों को आपको यहाँ पर मिठाई खिलानी है, ये मैसेज मुझे मिल रहा है गाइस, ओके। बच्चों को मिठाई खिलाइए, या फिर जो ओल्ड एज होम रहता है ना, वहाँ पर भी आप उन, उन लोगों को सपोर्ट दे सकते हो, प्यार तो जाकर आप दे सकते हो उन लोगों को, ठीक है। ओल्ड एज होम जहाँ पर माँ बाप को रखते हैं, ठीक है, एंड उनके जो बेटे या बच्चे रहते हैं वो अब्रॉड जाकर सेटल होते हैं, तो ओल्ड एज होम में जाकर आपको उनको प्यार देना है, तसल्ली देनी है, उनको खाना खिलाइए, केक लेकर जाइए, कुछ भी, ओके, आपसे जैसे बन पड़ता है वो आपको करना है। ये आपके लिए स्पेशल मैसेज मुझे पाइल नंबर टू के लिए मिल रहा है गाइस, ठीक है। यस, um, रास्ते के डॉग्स रहते हैं स्ट्रे डॉग्स, उनको भी आप कुछ ना कुछ खिला सकते हो, बिस्किट्स दे सकते हो, आपके हाथ की बनाई हुई रोटी आप उनको दे सकते हो, ठीक है। सी, रोटी खाते हैं स्ट्रे डॉग्स खाते हैं गाइस, ओके, स्ट्रे डॉग्स को देना है, आपके पालतू कुत्तों को नहीं देना है, ठीक है। स्ट्रे डॉग्स को ये खिलाना है। पाइल नंबर टू ये मैसेजेस मुझे मिल रहे हैं, ये आपके लिए रेमेडी रहेगी। देखिए आपकी ज़िंदगी में जो है वो कहीं ना कहीं सारी चीज़ें आपकी तरफ घूम कर आएगी। आप जितना दोगे उससे कई ज़्यादा आपको मिलेगा एंड यही आपके लिए फलश्रुति रहेगी पाइल नंबर टू पीपल, ठीक है। तो आपके लिए मैसेज लेते हैं पाइल टू, यहाँ से एंजल से मैसेज लेते हैं। सॉरी लेंदी हो रही है रीडिंग। यहाँ पर आपको एंजल नंबर दिखने लगेगा, हो सकता है ऑलरेडी आपको दिख रहा है। Triple two triple nine thirteen thirteen angel number दिखेगा, ट्रिपल वन आपको दिखेगा, डबल वन डबल वन ज़्यादा दिखेगा आपको, triple six twelve twelve angel number, three three triple three angel number दिखेगा एंड ट्रिपल वन ऑलरेडी कहा है, ट्रिपल फाइव भी आपको दिखेगा गाइस, ठीक है। ये एंजल नंबर्स आपको दिखने लगेंगे। Double one double one triple one ज़्यादा दिखेगा पाइल नंबर टू आपके लिए, ठीक है। देखिए आपके लिए है ग्रीन तारा माँ, सुप्रीम प्रोटेक्शन है आपको गाइस, ओके। बेकार ही आप लोग जो आपका जो दिल है आपने तोड़ लिया है या फिर आपका दिल टूटा हुआ है, okay. You are protected, cords are being cut, move beyond limitations and trust करिए गाइस, ओके। यहाँ पर ग्रीन तारा माँ यही कह रही है कि आपके ज़िंदगी में जो भी सिचुएशंस हो रहा है आपको टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि आपको ग्रीन तारा माँ की गॉड की प्रोटेक्शन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। जो आपकी ज़िंदगी में जा चुका है उसके कॉर्ड आपको कट करना है एंड यूनिवर्स लिटरली उन्होंने कट कर दिया है, बट आपको आगे बढ़ना है गाइस, पीछे मुड़ के नहीं देखना है, क्योंकि यहाँ पर मूव बियॉन्ड लिमिटेशंस, क्योंकि आपकी ज़िंदगी में ऐसे फेजेस आएंगे कि आपके उम्मीद से परे रहेगा, बट इसके लिए आपको विश्वास रखना है पाइल नंबर टू पीपल, ठीक है। अविश्वास से कभी भी रीडिंग को नहीं देखना है, इफ और बट से कभी भी रीडिंग को नहीं देखना है गाइस, ठीक है। ये क्वेश्चंस आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा रहेंगे, दैट्स वाई यहाँ पर ग्रीन तारा मैसेज आपको, ग्रीन तारा माँ का मैसेज आपको मिल रहा है गाइस, ठीक है। जो आपकी ज़िंदगी में हो चुका है कहीं ना कहीं वो अच्छे के लिए था, आपके बेहतर के लिए था, तो अभी मूव ऑन करिए। अगर कोई पर्सन आपको ट्रिगर कर रहा है, आपका पर्सन आपको ट्रिगर कर रहा है, कोई थर्ड पर्सन आपको ट्रिगर कर रहा है, तो उनको कट कर दीजिए, ओके। कोई एनिमीज हो सकते हैं आपकी ज़िंदगी का, तो कॉर्ड उनका कट कर दीजिए, ठीक है। रिलीज कर दीजिए उस पर्सन को। I am releasing so and so person from my life, okay. इस तरीके से आपको अफर्मेशन देना है pile two, okay. I am healed, I am already healed, I am protected, I have a supreme protection from universe. इस तरीके से आपको पॉजिटिव अफर्मेशन देना है गाइस। देखिए आपकी ज़िंदगी और बेहतर हो जाएगी एंड आप इस दर्द भरे फेज से बाहर निकलोगे पाइल टू, ठीक है, डेफिनेटली फलश्रुति आपको मिलने वाली है, बट इसके लिए भी आपको अपने इस मेंटल स्ट्रेस से बाहर निकलना है कि आप खुद कर सकते हो गाइज, ये और कोई नहीं करेगा। ओके, तो यस Pile 2, तो यस फलश्रुति आपको मिलने वाली है। टाइमिंग मैंने ऑलरेडी बताया है, मैक्सिमम यहाँ पर 6 मंथ्स का टाइमिंग है गाइस, क्योंकि ये फलश्रुति की रीडिंग है, फल प्राप्ति की रीडिंग है, ठीक है। सो यस Pile नंबर 2 ये थी आपके लिए रीडिंग। आई होप गाइज ये आपसे रेजोनेट ज़रूर करेगा। यस मुझे कमेंट्स में बताना ना भूलिए गाइज, एंड साथ ही साथ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। So thank you for listening, bye bye, take care, God bless you and love you all.